नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, गनीमत है सबर हमारा, अभी लबालब नहीं हुए हैं हम। गनीमत है सबर हमारा, अभी लबालब नहीं हुए हैं हम। अंग्रेज हमें मुर्दा समझ रहे हैं और उनको कह दो अभी मरे नहीं है हम। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir से। स्टार्टिंग की शायरी से ही आइडिया हो गया होगा और मैं आज भारत माँ के ऐसे वीर सपूत की बात कर रहा हूं जिसने पूरे लंदन को हिला दिया और इसीलिए अहिरवाल का लंदन रेवाड़ी को कहा जाता है। जी हाँ, आपने सही समझा, आज मैं राव तुलाराम की बात कर रहा हूं और उन्हीं की याद में हरियाणा 23 सितंबर को शहीदी दिवस मनाता है। और इस टॉपिक से हरियाणा जी के बहुत से क्वेश्चन पूछता है, लेकिन मैं तो यही कहता हूं चाहे एक बार भी इस टॉपिक से क्वेश्चन ना आए, लेकिन हमें ऐसे दिलवालों के इतिहास का पता होना चाहिए। तो आज हम राव तुलाराम के बारे में कंप्लीट हिस्ट्री पढ़ेंगे। जय मां सरस्वती का नाम लेके स्टार्ट करते हैं बच्चों, पूरी डिटेल वाइज। राव तुलाराम, राव तुलाराम इनका जन्म हुआ था बच्चों 9 दिसंबर 1825 को राव तुलाराम का क्या हुआ था, जन्म हुआ था। कब हुआ था? 9 दिसंबर 1825 को रेवाड़ी में राव तुलाराम का जन्म हुआ था। और 9 दिसंबर को ही एक पार्टी का स्थापना दिवस है, आप हमें कमेंट करके बताना। तो 9 दिसंबर 1825 को राव तुलाराम का रेवाड़ी में जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम राव पूर्ण सिंह था। क्या था? राव पूर्ण सिंह। इनके पिता का नाम राव पूर्ण सिंह था और इनके दादा का नाम राव तेज सिंह था। राव तेज सिंह इनके क्या होते थे? दादा होते थे। और इनकी जो माँ होती थी, इनकी माता जी का नाम रानी ज्ञान कुंवर था। रानी ज्ञान कुंवर इनकी माता जी का नाम होता था। और इनका चचेरा भाई, चचेरा भाई का नाम गोपाल सिंह होता था। क्या होता था? गोपाल सिंह होता था। इतना याद कर लेना, यहीं से क्वेश्चन बन जाएगा। 9 दिसंबर 1825 को राव तुलाराम का रेवाड़ी में जन्म होता है और इनके दादा का, इनके पिता का नाम राव पूर्ण सिंह था। राव पूर्ण सिंह जी इनके पिताजी थे। माता जी का नाम रानी ज्ञान कुंवर था। दादा का नाम राव तेज सिंह था। चचेरा भाई गोपाल सिंह हुआ करता था। और कहते हैं बच्चों, राव तुलाराम है ना, बचपन में ही इनके सर से ना इनके जो पिता थे ना उनका साया, जब ये चौदह वर्ष के होते थे ना तो इनके पिता का साया उनके सर से उठ गया था। तो ये भी क्वेश्चन आता है बच्चों, इनके पिता का साया इनके सर से कब उठ गया था? जब ये बचपन में थे ना तो इनके पिता का साया, ये चौदह वर्ष के होते थे ना तब इनके पिता का साया इनके सर से उठ गया था। और फिर बच्चों ये रेवाड़ी में इन्होंने कमान संभाली थी और इनकी जाति कौन सी होती थी? अहिरवाल जाति से ये संबंध रखते थे। कौन सी जाति से संबंध रखते थे? अहिरवाल जाति से संबंध रखते थे। और ये तीन हजार पैदल सैनिक, इनके पास बच्चों तीन हजार की क्या होती थी? पैदल सेना होती थी। राव तुलाराम के पास तीन हजार की पैदल सेना होती थी। और ये सत्तासी गांव के सरदार थे। कितने गांव के सरदार थे? सत्तासी गांव के सरदार थे। और अंग्रेजों को पता लग गया था कि अगर आपको दिल्ली में चैन से शासन करना है तो राव तुलाराम को गद्दी से हटाना ही होगा, क्योंकि इनकी शौर्य की गाथा बचपन से चौदह वर्ष की उम्र में ही शुरू हो गई थी। तो राव तुलाराम से जितने भी आज तक क्वेश्चन बने हैं वो सारे मैं नोट करके लाया हूं और इनसे मैं तो कहता हूं क्वेश्चन ना भी आए तो आपको पढ़ना चाहिए। तो एक बार क्वेश्चन आया था बच्चों कि अठारह सौ सत्तावन में जब क्रांति हुई थी तो ये कहाँ पर लड़ने के लिए चले गए थे? मेरठ चले गए थे। अठारह सौ सत्तावन में क्रांति आपको पता है दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से हुई थी। अठारह सौ सत्तावन में क्रांति की अगुवाई करने के लिए ये कहाँ पर चले गए थे बच्चों? मेरठ चले गए थे। और मेरठ में इन्होंने बहुत से अंग्रेजों को मौत के घाट उतारा और अंग्रेजी जेलों पर हमला करके ना देशभक्तों को आज़ाद करवाया था। और कहते हैं इन्होंने बीस अंग्रेजों को मेरठ में आक्रमण करके बीस अंग्रेजों को मौत के घाट उतार दिया था और छह सौ देशभक्तों को अंग्रेजों की कैद से क्या करवा लिया था? देशभक्तों को आज़ाद करवा लिया था। अब राव तुलाराम को लगा कि देशभक्तों को तो आज़ाद करवा लिया है, अब तुम्हें रेवाड़ी को भी आज़ाद करवाना चाहिए। तो राव तुलाराम रेवाड़ी का नेतृत्व करने के लिए चले आए और रेवाड़ी से अंग्रेजों को ना हजारों की संख्या में अंग्रेजों की कब्रिस्तान बना दिया और अंग्रेजों को हिलाकर रख दिया। और इस बात की चर्चा बच्चों इंग्लैंड में पहुंची और इंग्लैंड ने ना राव तुलाराम के खिलाफ वारंट जारी कर दिया लंदन से और एक अंग्रेजों गुट भेजा। दो अक्टूबर, वो पेपर में पूछा जा सकता है, दो अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को मेजर सोबर्स को भेजा गया। दो अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को मेजर मेजर सोबर्स को भेजा गया और मेजर सोबर्स को ना 6000 सैनिकों के साथ मेजर सोबर्स को भेजा गया। लेकिन मेजर सोबर्स है ना, वो राव तुलाराम का मुकाबला नहीं कर पाए और अंत में उन्हें हार माननी पड़ी और उन्होंने एक अंग्रेज और टुकड़ी को बुलाया। तो इसी से क्वेश्चन आता है कि बी सोलह नवंबर अठारह सौ सत्तावन को दूसरा हमला होता है। सोलह नवंबर अठारह सौ सत्तावन को दूसरा हमला होता है और अंग्रेजों से राव तुलाराम की भेंट होती है नसीबपुर नारनौल में होती है। ये पेपर में हरियाणा GK ने पूछा था कि राव तुलाराम अंग्रेजों से कहाँ टकराए थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान। नारनौल है ना, अभी वर्तमान में कहाँ पर है, महेंद्रगढ़ में। तो नसीबपुर राव, यहाँ पर अंग्रेजों और राव तुलाराम की जबरदस्त भिड़ंत होती है और राव तुलाराम और इनकी ना अहिरवाल सेना इतनी बहादुरी से लड़ती है कि दो अंग्रेजों को ना मार गिराती है। उनका नाम था कैप्टन जेरार्ड और वॉलेस। जेरार्ड, कैप्टन जेरार्ड और वॉलेस, इन दो अंग्रेजों को ना राव तुलाराम ने मौत के घाट उतार दिया। और अंत में कहते हैं राव तुलाराम क्या हो गए थे बच्चों, घायल हो गए थे। और जब राव तुलाराम घायल हुए थे ना, तो ये सहायता मांगने के लिए ना बाद में राजस्थान चले गए थे। और बाद में ना सहायता मांगने के लिए ना ये कहाँ ईरान होते हुए कहाँ पर चले गए, अफगानिस्तान चले गए थे। और जब ये अफगानिस्तान गए ना तो पीछे से इनकी रेवाड़ी रियासत पर ना अंग्रेजों ने क्या कर लिया, अधिकार कर लिया। तो बच्चों इनके टाइम में जो नारनौल है ना, नारनौल, नारनौल का नेतृत्व इनके भाई ने किया था जिनका नाम था राव गोपाल सिंह। और जब इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जब ये अंग्रेजों से नसीबपुर नारनौल में टकराए ना, तो गोपाल सिंह कहते हैं बच्चों वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। इनका चचेरा भाई वीर गति को प्राप्त हो जाता है। ये ईरान होते हुए अफगानिस्तान चले गए थे और इन्होंने कहते हैं बच्चों रूस का शासक होता था जार, उनको पत्थर लिखा था और आज भी वो पत्थर है ना बच्चों उनके संग्रहालय में एज it is पड़ा हुआ है। उसमें इन्होंने कहा था कि अंग्रेज है ना भारत पर एक जुल्मों की नई दास्तां लिख रहे हैं और आप चुपके से बैठे रह सकते हैं। तो ये वीर ऐसा वीर था जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस आज़ाद करवाने के लिए जापान की सहायता ली थी ना, जर्मनी जापान इटली की, उसी तरह से ना इन्होंने अफगानिस्तान और रूस की सहायता चाहते थे। और कहते हैं जब ये अफगानिस्तान गए ना बच्चों, वहाँ पर ना महामारी फैली हुई थी, महामारी फैली हुई थी और इनको ना राव तुलाराम को क्या हो जाता है बच्चों, पेचिस हो जाता है। और उसके चलते बच्चों आज ही के दिन 23 सितंबर अठारह तिरसठ को इनका ना काबुल, अफगानिस्तान की कैपिटल कौन सी है, काबुल में ना क्या हो जाता है, देहांत हो जाता है। और इसीलिए बच्चों 23 सितंबर को हरियाणा अपना क्या मनाता है, शहीदी दिवस बनाता है। और 2001 के बाद है ना, 2001 के बाद बच्चों इनके नाम की ना टिकट भी जारी कर दी गई। ये भी आपसे पक्का पूछा जाता है कि, लेकिन इनसे पहले ना मैं आपको ये बातें मेन मेन आपको बातें बताऊंगा कि क्या बातें आ सकती है कि इन, इनको ना अहिरवाल नरेश कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है, अहिर, अहिरवाल नरेश कहा जाता है। इनको रेवाड़ी नरेश कहा जाता है, रेवाड़ी नरेश कहा जाता है, ठीक है। और इन राव, राव तुलाराम, ठीक है, तुलाराम और राव बहादुर की, राव बहादुर की उपाधि भी इनको, राय बहादुर नहीं है, राव बहादुर की उपाधि भी इनको, इन्होंने खुद कौन सी उपाधि ली थी, राव बहादुर की उपाधि ली थी। और जो हरियाणा के एक सीएम बने थे राव वीरेंद्र सिंह, राव वीरेंद्र सिंह, और ये पूछा जाता है बच्चों राव वीरेंद्र सिंह जो हरियाणा के सीएम बने थे, पहले गैर कांग्रेसी सीएम बने थे, वो किसके वंशज थे? तो राव वीरेंद्र सिंह है ना, वो राव तुलाराम के क्या थे, वंशज से। पूछा जाता है इनका संबंध किस जाति से था, अहिरवाल जाति से इनका संबंध था। और इनका शासनकाल ना 1838 से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक था। रेवाड़ी पर इनका शासनकाल 1838 से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक था। और इनका जन्म भी याद रखना है बच्चों, इनका जन्म भी याद रखना है, 9 दिसंबर 1825 को जन्म हुआ था। 1838 में ना अल्प आयु में क्या बन गए थे, राजा बन गए थे। और बाद में ये ईरान और अफगानिस्तान चले गए और अफगानिस्तान में महामारी के चलते पेचिश हो गया था। अल्प आयु में इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। अगर किसी इंसान के खिलाफ बच्चों इंग्लैंड वारंट जारी करता है तो समझ सकते हो किस कदर वो इंसान होते थे। और ये भी पेपर में आता है बच्चों कि ये 23 सितंबर 2001 को भारत सरकार ने, 23 सितंबर 2001 को भारत सरकार ने राव तुलाराम की याद में, राव तुलाराम की याद में क्या जारी किया है, भारत सरकार ने टिकट जारी किया है। राव तुलाराम की याद में 23 सितंबर 2001 को भारत सरकार ने टिकट जारी किया है। इनके नाम से स्टेडियम भी है, ठीक है, राव तुलाराम स्टेडियम रेवाड़ी में। और इनके नाम से एक दिल्ली में राव तुलाराम हॉस्पिटल भी रहेगा। कहाँ पर रहेगा, दिल्ली में रहेगा। तो ये पेपर में ना आपसे पक्का पूछा जाएगा बच्चों, राव तुलाराम के इतिहास से HSSC क्वेश्चन पक्के पूछती है। अगर क्वेश्चन ना भी आए ना तो भी आपको पढ़ना है। जन्म याद रखना है 9 दिसंबर 1825 को, मृत्यु याद रखनी है 23 सितंबर अठारह को अंग्रेजों से इनका सामना कहाँ पर हुआ? नसीबपुर नारनौल में। इनकी कब्र या मकबरा कहाँ पर रहेगा? तो इनका मकबरा काबुल में रहेगा। ये वैसे तो हिंदू थे, हिंदुओं को जलाया जाता है, लेकिन HSSC ने इनका मकबरा पूछ लिया था, पूछ लिया तो हमें बताना पड़ा कहाँ पर रहेगा, काबुल रहेगा। पेचिस के कारण मृत्यु हो गई। पिता का नाम राव पूर्ण सिंह था, दादा का नाम राव तेज सिंह था, माँ का नाम रानी ज्ञान कुंवर था, चचेरे भाई का नाम गोपाल सिंह था। ये चीज़ें वो चीज़ें हैं बच्चों जो एग्जाम में भी आएगी, और मैं तो कहता हूँ एग्जाम में क्वेश्चन ना आए फिर भी ऐसे शहीदों का इतिहास का हमें पता होना चाहिए। तो राव तुलाराम जी को हम सत सत नमन करते हैं और इनको हम सच्चे दिल से श्रद्धांजलि देते हैं। तो आज के लिए इतना ही रहेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो शहीदों के नाम पर हाँ लाइक ज़रूर करना, और अगर ना पसंद आए तो अनलाइक कर देना। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।